असलाम लेको वीवर्स कैसे आप सब मैं हूँ मनतशा आप लोग देख रहे हैं मनतशा फूर्ड चैनल सभी का वेलकम मनतशा फूर्ड चैनल में आज हम बनाएंगे बकरे की कलेजी की रेसिपी जो के पपा आज बनाएंगे बकरे की कलेजी की रेसिपी बहुत इजी रेसिपी और ये बहुत चटपटा रेसिपी बनती है बक्री की कलेजी की चलिए स्टार्ट करते हैं आज की कलेजी की रेसिपी बनाना बिस्मिल्लायर वहमाने वहीं बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमने एक कीलो कलेजी लिए बक्री की इसे पहले वाश कर लिया था अच्छी त लिया है। यह हमने सभी चीज़े तियार कर लिया बिनानां की कई ऩार मैचा को सबसुर कर लिया लिया है। केण्ट हैं व्हार्म हो गया अब इसमें बारिच छॉप केवे प्याजेट कर दिये यह जो का हलका सा फ्राइ कर लेंगे क,' इभत प्षिनों को धन हुआ करेंगे वारिच चॉप किया हुआ यह देखे हमारे प्याज ब्राउन हो गए हैं अब हम इसमें कलेजियेट करेंगे बक्रे की अब हम इसे प्याजों में गूल लेंगे यह देखे कलर चेंज होंगे इसे हमने प्याजों में गूल लिया था और जो टिमाटर बारी काटे थे उसे जूसर में ग्रेंड कर लिया थे और वो टिमाटर हमने ग्रेंड के वे एट कर दिये कलेजी में अब इसमें मिक्स कर लेंगे अब इसमें हम मिसाले एट करेंगे दो टेबिल स्पून नमक के एट करेंगे एक टेबिल स्पून जीरा एट करेंगे जीरे की खुच्बू सालन में बहुत अच्छी लगती है इसलिए हर सालन में आप लोग जीरा एट किया करें हाफ टेबिल स्पून हल्दी का एट करेंगे दो टेबिल स्पून कुटी लाल मिर्ची के एट करेंगे मिक्स कर लेंगे सारे मिसाले अच्छी तरीके से गरा मिसाला एट करेंगे हाफ टेबिल स्पून मिक्स कर लेंगे ब्लेक पेपर एट करेंगे वन टेबिली स्पून बड़ा सबरेट कर देंगे मिक्स कर लेंगे अब सभी मिसालों का अच्छी तरीके से यह देखें ओपर ओयल भी आ गया माशालला से कलेजी के रेसिपी त्यार होने वाली है यह हरी मिर्ची बारिक चोप कीवी है, काफी हरी मिर्चे जदा ही चोप कीवी एट करेंगे क्यूद के हमने कुटी लाल मिर्ची का मेट की है अब साबत हरी मिर्चे कुछ एट कर देंगे चार से पांच उपर से यह देखें माशला से बहुत ही जबर्दस खुश्बू आ रही आज की कलेजी की रेसिपी की उपर से लेमन करा सेट करेंगे ताकि कुछ जादा ही चट पटा कलेजी की रेसिपी हमारी त्यार हो जाएगी अब हम उपर से फ्रेश हरा दनिया एट कर देंगे अब इसे 10 सेकंड तक बाप पर रख देंगे यह देखें 10 सेकंड तक बाप पर रखा था यह देखें माशला से आज की हमारी कलेजी की रेसिपी त्यार हो गई यह बहुत ही जबर्दस आज की कलेजी की रेसिपी पपा ने बनाई है खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी है माशालला से अब लोगों को मैं सार्फ करके भी दिखाऊंगे आज मैं फ्रीवियू कुछ दिन मैंने वीडियो नहीं दी थी यूटुब पे अपने चैनल पर तो आज फ्रीवियू तो आज पपा ने कलेजी की रेसिपी बनाई है कुछ से इसकी शादी थी इसकी वज़ासे मैंने वीडियो नहीं बनाई थी तो आज वीडियो बनाई है मैंने कलेजी की बहुत ही जबरदस आज की कलेजी की रेसिपी त्यार हो गए यह बक्रे की कलेजी थी जो के हमने एक किलो ली थी बहुत ही जबरदस बनी है पपा ने बनाई है एकदम इसकी सॉफ्ट कलेजी की बोटी बनी है यह देखे एकदम सॉफ्ट है बहुत ही जबरदस है आप घर की रोटी बना कर खाएं इसके साथ यह चपाती ले साथ बहुत ही वेस् नेक्ट सूदियत थे किंगे।